पी एस टूल किट के एल्बम डिजाइन ऑप्शन के अंदर यहाँ पर एक रिप्लेस PSD का बटन दिया हुआ है। आइए देखते हैं इसका इस्तेमाल कैसे होता है। ओके, मैं एक टेम्पलेट ओपन कर लेता हूँ फ़ोटोशॉप में। मैंने यहाँ पर एक टेम्पलेट ओपन कर लिया। मैं सभी फ्रेम्स को सेलेक्ट करके इसमें फ़ोटो फिल कर लेता हूँ। यहाँ पर देखिए मैंने एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, छः फ्रेम सेलेक्ट किया है मैंने, जिसमें से दो वर्टिकल हैं और चार हॉरिजॉन्टल हैं। मैंने फिल फोटो बटन पे क्लिक किया, यहाँ पर से फ्रॉम फोल्डर सेलेक्ट किया। यहाँ से मैं चार हॉरिजॉन्टल और दो वर्टिकल फ़ोटो ले लूँगा और यहाँ ओके बटन पे क्लिक करूँगा तो वर्टिकल फ़ोटो वर्टिकल फ्रेम में, हॉरिजॉन्टल फ़ोटो हॉरिजॉन्टल फ्रेम में जाके फिल हो जाएगी, रिसाइज हो जाएगी। ये देखिए प्रोसेस कंप्लीट हो गया है। अगर मुझे लगता है कि ये PSD अच्छा नहीं है, मुझे पसंद नहीं आ रहा है, या फिर आपके क्लाइंट को ये टेम्पलेट पसंद नहीं आएगा, तो आप इस रिप्लेस PSD बटन की सहायता से पूरे के पूरे PSD को रिप्लेस कर सकते हैं। आप कोई नया PSD लेंगे और इसके फ़ोटोग्राफ्स उस PSD टेम्पलेट में जाके फिल हो जाएंगे। तो यहाँ पर आप देखिए कि दो वर्टिकल फ़ोटो है और चार हॉरिजॉन्टल फ़ोटो है, तो हम लोग को ऐसा ही टेम्पलेट लेना पड़ेगा जो जिसमें दो वर्टिकल फ्रेम हो और चार हॉरिजॉन्टल फ्रेम हो। तो रिप्लेस PSD बटन पे आपको क्लिक करना है। यहाँ पर दो ऑप्शन आएंगे। सबसे पहला तो सर्च परफेक्ट PSD, सबसे पहले आपको इस पर क्लिक करना है। ये ऑप्शन ओपन हो जाएगा, कंट्रोल we button दबाइए तो यहाँ पर ऐसे टेम्पलेट शो होंगे जिस दो वर्टिकल और चार हॉरिजॉन्टल फ्रेम होंगे। तो चलिए मैं इसमें से कोई सा भी एक टेम्पलेट ओपन कर लेता हूँ। जैसे मैंने ये टेम्पलेट ओपन कर लिया। अब मैंने दोबारा रिप्लेस PSD बटन पे क्लिक किया, रिप्लेस PSD ऑटोमेटिकली। मतलब पहली बार में आपको क्या करना है, पहले वाले बटन की सहायता से आपको इमेज सर्च करना है और टेम्पलेट सर्च करना है, और उसके बाद जब टेम्पलेट ओपन हो जाएगा तो दोबारा रिप्लेस PSD बटन पे क्लिक करके रिप्लेस PSD कर देना है। ये देखिए दो वर्टिकल फ़ोटो वर्टिकल फ्रेम में आ गई है और बाकी की जो हॉरिजॉन्टल फ़ोटो थी हॉरिजॉन्टल फ्रेम में आ गई है। आपको ये PSD भी पसंद नहीं आता है, replace PSD, search perfect PSD, control V. उसके बाद फिर आपको जो भी टेम्पलेट अच्छा लगता है, ये देखिए ये भी टेम्पलेट ऐसा है जिसमें दो वर्टिकल फ्रेम है और चार हॉरिजॉन्टल फ्रेम है। आपको दोबारा रिप्लेस PSD बटन पे क्लिक करना है, रिप्लेस PSD ऑटोमेटिकली। तो इससे पहले वाले टेम्पलेट से फ़ोटो एक एक करके नए टेम्पलेट्स में आती जाएगी और वर्टिकल फ़ोटो वर्टिकल फ्रेम में, हॉरिजॉन्टल फ़ोटो हॉरिजॉन्टल फ्रेम में फिल होती जाएगी। ये देखिए प्रोसेस कंप्लीट हो गया। आपको ये पसंद नहीं आता है, रिप्लेस PSD बटन पे क्लिक कीजिए, search perfect PSD, control V. यहाँ पर देखिए मैंने ये टेम्पलेट ले लिया। दोबारा रिप्लेस PSD बटन पे क्लिक करना है, रिप्लेस PSD ऑटोमेटिकली। पुराने टेम्पलेट की फ़ोटो नए टेम्पलेट में सेट हो जाएगी, वर्टिकल फ़ोटो वर्टिकल फ्रेम में सेट होगी, हॉरिजॉन्टल फ़ोटो हॉरिजॉन्टल फ्रेम में।
ये देखिए, तो इस तरीके से रिप्लेस PSD बटन की सहायता से अगर कोई टेम्पलेट आपको पसंद नहीं आता है तो उस टेम्पलेट को आप रिप्लेस कर सकते हैं।